कबड़ी का बुखार लगने में सिर्फ कुछ दिन का समय बचा हुआ है, in fact कुछ ऐसे फैंस होगे जिनके उपर कबड़ी का बुखार अल्रेडी लग चुका होगा, because प्रो कबड़ी सिर्फ 5 दिन दूर है, and हमें देखने को मिल जाएगा, प्रो कबड़ी का लंबा सीजन जह हर एक टीम अपने शेहरों में इस बार का मैचेस खिलने वाली है, इस विड़ो में आपको सभी टीम्स के पहले मैच के स्टार्टिंग 7 के बारे में बताने वाला हो कि पहले मैच में सभी टीम्स की क्या कॉम्बिनेशन हो सकती है, कुछ टीमों के स्टार्टिंग 7 में को मिल जाएगा तो विडियो के एंड तक बने रही है शुरुबात करते सबसे पहले मैच के साथ आपको पता ही होगा कि प्रो कबड़ी का ओपनर गेम कौनसे टीम के बीच में होने वाला है गुजराज जाएंट्स बनाम तेलकू टाइटन्स के बीच में दो दिसंबर को खेल जाएगा पहला मैच एंड गुजराज जाएंट्स के पहले मैच की स्टार्टिंग सेवन की बात कि जाए तो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो सेंटर पर राके सुंग्रोया देखने को मिलेगे राइट टीन पर रोहिद गुलिया जो वाइस कप्तान है लेफ टीन पर टीन पर राइट कवर पर सौरप गुलिया लेफ्ट कवर पर अरकम शेक राइट कॉर्णर पर सोंबिर गुलिया एंड लेफ्ट कॉर्णर पर फजल अत्राचली देखने को मिल जाएगे जो यहां पर गुजराज चायंट्स के कप्तान रहने वाले है वहीं पर तलगू बात्राच हे लेफ्ट कोर्त यहां पता चल रहा है कि इनको मौक दिया जाएगा and starting seven के अंदर include होने वाले तो ये दोनों ही teams की पहले match की starting seven रहने वाली है उसी दिन के दूसरे मुकाबले की बात की जाए तो दूसरा मुकाबला खेला जाएगा यू मुंबा वनाम, यू पी युद्धास के बीच में अब इस मुकाबले में दोनों ही teams की क्या starting seven होगी यू मुंबा की पहले match की starting seven इस तरह से हमें देखने को मिल जाएगा जहां पे center पे देखने को मिल जाएगे गुमान सिंग, right in पे आमीर मोहमद चाफर दनेस left in पे जय भगवान, right cover पे महंदर सिंग, left cover पे सुरिंदर सिंग right corner पे रिंकुष शर्मा and left corner पे हमें गिरिश एरनाक देखने को मिल जाएगे वहीं पे यू पी ओदास के पहले match की starting seven की बात की जाए तो हमें center पे परदीप नर्वाल देखने को मिलेगे, जो कप्तान है right in पे सुरिंदर गिल देखने को मिल जाएगे, left in पे विजय मलिक, right cover पे आसु सिंग, left cover पे हरिंदर कुमार right corner पे सुमित सांगवान and left corner पे हमें नितेश कुमार देखने को मिल जाएगे तो यह यहाँ पे UP योधास के पहले match की starting 7 रहने वाली है अब जैसे कि यहाँ पे हम सभी teams के पहले match की starting 7 जान रहे हैं आपको पता है कि PKL करीब आ चुका है और मैं आपको बता दू डेली कुछ ना कुछ updates आ रहे हैं अगर आपको हर एक update सबसे पहले जानना है तो मेरी आप सभी से request है आप हमारे टेलीग्राम चैनल को join कर सकते हो हमारा official टेलीग्राम चैनल स्पोर्ट सुनीवर्स जहाँ पे आपको कबड़ी के हर एक update सबसे पहले देखने को मिल जाएगा तो आपको कुछ नहीं करना है टेलीग्राम चैनल को join कर लें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हो या फिर आप टेलीग्राम पे जाके एट दिरेट स्पोर्ट सुनीवर्स सेवन सर्च करके फटा-फट जॉइन कर लीजिए कबड़ी का सीजन आ रहा है हर एक अपडेट एंड कुछ एकसाइटिंग अनौंसमेंट आपको टेलीग्राम चैनल पे कुछ ना कुछ डेली देखने को मिल जाएगा तीसरे मैच की बात की जाए तो तीसरा मुकाबला तमिल तलावाज एंड दबंग डेली के बीच में खिला जाएगा एंड तीसरा मुकाबला 3 दिसमबर को खिला जाएगा तो तमिल तलावाज के पहले मैच की स्टार्टिंग 7 की बात की जाए तो हमें सेंटर पे देखने को मिल जाएगे जिंक ये पवार राइट इन पे देखने को मिल जाएगे लेफ्ट इन पे देखने को मिल जाएगे मसाना मुतु लक्षनन I hope pronunciation सही कर रहा हूँ तो ये हमें लेफ्ट इन पे देखने को मिलेगे राइट कवर पे M. अभिशेक लेफ्ट कवर पे मोहित जाकर राइट कॉर्णर पे सागर राथी और लेफ्ट कॉर्णर पे साहिल गुलिया देखने को मिल जाएगे वहीं पे दबंग देली की बात किजाए तो दबंग देली के स्टार्टिंग सेवन में देखने को मिल जाएगे नवीन कुमार सेंटर पे राइट इन पे मीटू शर्मा लेफ्ट इन पे आशु मलिक राइट कवर पे बाला साहिब जादव लेफ्ट कवर पे हिम्मत अंतिल राइट कॉर्णर पे सुनील नर्वाल और लेफ्ट कॉर्णर पे हमें विशाल भार्दवास देखने को मिल जाएगे तो दबंग दली की पहली मैच की स्टार्टिंग सेवन इस तरह से दिखने को मिल जाएगा मैच नमबर 4 की बात की जाए तो मैच नमबर 4 गुजराज जैंट्स वसिस बेंगलोडू बुल्स के बीच में खिला जाएगा तो इसे साब से तो गुजराज जैंट्स के दूसरा मुकाबला होने बाला है लेकिन बेंगलोडू बुल्स के पहला मुकाबला होगा जो 3 दिसंबर को खिलने वाली है तो इस मैच में बेंगलोडू बुल्स की स्टार्टिंग सेवन इस तरह से देखने को मिल जाएगा सेंटर पे भरत हुड़ा राइट इन पे विकास कंडोला लेफट इन पे निरज नर्वाल राइट कवर पे सुर्जीच सिंग लेफट कवर पे विशाल लाथर राइट कॉर्नर पे सौरब नंदल और लेफट कॉर्नर पे हमें अमन अंतिल देखने को मिल जाएगे तो यह यहाँ पे बैंगलोडो बुल्स की स्टार्टिंग सेवन रहने वाली है पहले मुकाबले के लिए अगले मैच की बात की जाएगा तो मैच नमबर 5 खेला जाएगा पुनेडी पल्टन वसिस जैपूर पिंग पैंथर्स के बीच में यह मैच 4 दिसंबर को होने वाला है तो पिछला सीजन का जो फाइनल मैच है उस हिसाब का रिवाइन देखने को मिल सकता है तो पुनेडी पल्टन की बात की जाएगे पुनेडी पल्टन की पहले मैच में स्टार्टिंग सेवन इस तरह से होने वाली है सेंटर पे मोहीत गोयत राइट इन पे असलम इनामदार लेट इन पे अकास सिंदे राइट कवर पे अभीनेश नदराजन लेट कवर पे संकेत सावंत राइट कॉर्णर पे गोरफ खतरी और लेट कवर पे हमें मोहमद रेजा सादलू देखने को मिल जाएगे वहीं पे जैपूर पिंक पैंटर्स की बात की जाए तो जैपूर पिंक पैंथर्स के पहले मैच की स्टार्टिंग 7 इस तरह से देखने को मिल जाएगा तो यह यहाँ पे जैपूर पिंक पैंथर्स की पहले मैच में स्टार्टिंग 7 हो सकती है अगले मैच की बात की जाए तो मैच नुमर 6 बेंगलडू बॉल्स वसिस बेंगॉल वारियस की बीच में खिला जाएगा यह जो मैच है हुए यहाँ पे 4 दिसंबर को होने वाला है बेंगलडू बॉल्स का पहला मैच नहीं होगा लिकिन बेंगॉल वारियस का पहला मैच होने वाला है पिकल सीजन 10 का तो इस मैच में बेंगॉल वारियस की स्टार्टिंग 7 इस तरह से देखने को मिल सकती है मिल जाएगे अगले match की बात कीजाए तो match नुमर elevator 7 Gujarata Chains versus Yu Mumbach के कीला जाएगा 5 December को लेकिन इस मुकाबले में दोनोइ टीम अपना पहला match नहीं खेलेगी तो अगले match की बात कीजाए तो match नुमर soup टाईटन 6 December को मुकाबला होगा तो तेलगू Titans का पहला मैच नहीं है लेकिन पतना Pirates का पहला मुकाबला होगा पीकेल सिजन 10 तो इस मुकाबले में पतना Pirates का स्टार्टिंग 7 इस तरीके चे देखने को मिल सकता है सेंटर पे सचिन तनवर, राइट इन पे मंजीत दहिया, लेफ्ट इन पे सुधाकर एम, राइट कवर पे नीरज कुमार, लेफ्ट कवर पे सजिन चंदर शेकर, राइट कॉनर पे कृशन दुल and लेफ्ट कॉनर पे हमें अंकी जाकलान देखने को मिल जाएगे तो यहाँ पे पटना पारेट्स की स्टार्टिंग सेवन पहले मुकाबले के लिए रहने वाली है, मैच नमबर 9 की बात की जाए तो मैच नमबर 9 खिला जाएगा, यूपी योधास वसिस हरियाना स्टीलस के बीच में, ये मुकाबला भी 6 दिसंबर को होगा, एंड यूपी य तो ये यहाँ पे हरियाना स्टीलस की पहले मैच की स्टार्टिंग सेवन रहने वाली है, तो मिन आपको सभी टीम के पहले मैच की स्टार्टिंग सेवन बता दिया कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, एंड आप कॉमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हो कि इ आप कॉमेंट्स में अपनी राइक पता सकते हो, मैं सभी के कॉमेंट्स पढ़ने वाला हूँ, अभी फिलहाल कुछ ऐसे बड़े साइनिंग समय है, लीक से पहले देखने को मिल सकते है, इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आपने नहीं देखा है, लाफ साइट पे क् थेंक्स पर वाचिंग